यहाँ पर क्योंकि हानी भी है इसके लिए यहाँ पर कोई पेस्टिसाइड वगरा यूज नहीं करता है वी डोंट रेकोमेंड एनी इंसिक्टिसाइड और पेस्टिसाइड साल 1973 जब एक जार्मन इतोलोजिस्ट कार्ल बहुण फ्रीस्ट वेगेल डांस को डिसकोवर किया था आईए जानते है क्या है वेगेल डांस और क्यू इसको पर्फूम किया जाता है हनी भी तीन तरह का होता है एक होता है वर्कर भी एक होता है ड्रोन और एक होता है क्विन तो एक्च्वाली ये डांस वर्कर भी पर्फूम करता है क्योंकि जितना भी फूट कलेक्शन होता है कॉम के लिए वो वर्कर भी पर्फूम करता है उसके लिए वो लोग फूट सोर्स को ढूनने के लिए जाता है तो उसके ढूनने के बाद वो लोग फिर से अपनी कोम में आता है और एक तरह का डांस पार्फॉर्म करता है specially दो तरह का dance परफॉर्म किया जाता है एक होता है round dance और एक होता है wagel dance जब भी round dance परफॉर्म किया जाता है तो उसका मतलब है कि food source काफी नजदिक है within 50 meter from the hive accordingly worker भी अपनी food source के पास चला जाता है और जब भी wagel dance परफॉर्म किया जाता है तो उसका मतलब है कि food source within 50 meter से लेके 1000 meter भी हो सकता है और उससे भी जादा भी हो सकता है तो wagel dance में एक खास बात है कि इस dance में distance के साथ साथ direction भी indicate किया जाता है wagel dance में dance का जो angle होता है वो sun की direction से एक certain angle में होता है जिसे कि अपनी food source से nest का source का direction पता चल सके wagel dance में food source जितना भी दूर पे है उसका हिसाब से number of rounds complete किया जाता है within one quarter of a minute तो जितना भी number of circle complete करता है उसका हिसाब से वो लोग पनी food source को distance पता लगाता है ऐसे ही interesting topic को जानने के लिए आप मेरा चैनल को subscribe कर सकते हो thank you for watching the video